नमस्कार। स्वातंत्र्यवीर सावरकर राष्ट्रीय स्मारक के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हमारे साथ विशेष अतिथि है Commander Bhushan Dewan जी। भूषण दीवान जी ने 1971 के युद्ध में अहम भूमिका निभाई है और भारतीय नौसेना में 23 साल अपना योगदान दिया है। 1971 का भारत पाक युद्ध आप स्वयं लड़े हो, तो उस युद्ध का अनुभव हमें बताइए।
ये भारत की इज़्ज़त के लिए और भारत की इकनॉमी के लिए बहुत अहम युद्ध था। बांग्लादेश के ऊपर पाकिस्तान की फ़ौजें बर्बरतापूर्वक व्यवहार कर रही थी, उनको दबा रही थी। सारा पैसा तो बांग्लादेश से आ रहा था पाकिस्तान की तरफ, पर जब उनका शेख मुजीबुर रहमान इलेक्शन में चुन के आया तो वो चाहते थे कि वो प्रधानमंत्री ना बने, वहाँ डेमोक्रेसी आगे ना आए। इसके चलते उनको दबा रहे थे। जब दबा रहे थे तो वहाँ से रिफ्यूजीज़ इंडिया में आ रहे थे, तो सब रिफ्यूजी इतने इतनी ज़्यादा आबादी है इंडिया में, इकोनॉमिक लोड पड़ रहा था। पर ये बात जानने की है कि ये लड़ाई अकस्मात नहीं हुई। इंडिया भी पाकिस्तान भी गरीब मुल्क है, लड़ाई बहुत महंगी होती है। मैं आपको बता सकता हूँ कम से कम नौ महीने से बारह महीने लग गए इस लड़ाई की तैयारी करने में। तो अमेरिका वाला युद्ध नहीं है कि आप हफ्ते के अंदर इराक पे अटैक कर सकते हैं। तो ये तैयारी की गई कम से कम मार्च दो हज़ार इकहत्तर से, और जाके दिसंबर में ये युद्ध को युद्ध को पार पहुंचाया गया। पाकिस्तान के लिए तो ये नेचुरली इतना ओवर स्प्रेड थे वो, उनकी फ़ौज सारी वहाँ से आनी थी, उनका तसला वहाँ से आना था। हमने एयर स्पेस बंद कर दी थी और नेवी जो है पेट्रोलिंग से मेक श्योर कर रही थी कि उनके आर्मामेंट्स शिप से ना आए। तो मेरी खुद शिप, मैं I N S Krishna में था, मेरा खुद का अनुभव है, तो वो उनकी आर्मामेंट्स लेके एक रशियन शिप आ रही थी और चालाकी से काम होता है, वो जो शिप आती है मर्चेंट शिप होती है, वॉरशिप नहीं होती है। और वो शिप जो है क्लियर कट आर्मामेंट लेके आ रही थी ऑफ बॉम्बे, हमने उसको इंटरसेप्ट किया। तो उसको रोकने के लिए international rule of law, international law of sea होता है, हमने उसको चैलेंज किया और चैलेंज के बाद उसने जवाब नहीं दिया। उसके पास रशियन फ्लैग था, हमारा इंडियन फ्लैग था। उसने कहा हम रशियन हैं, अरे तुम कौन हो, इस टाइप से व्यवहार रहा। तो हमारे कमांडिंग ऑफिसर कमांडर एंडरसन, उन्होंने डिसीजन लिया कि एक एंटी एयरक्राफ्ट गन से आप फायर करो, और not on the ship, side में, जैसे पुलिस में होता है टांग पे फायर करते हैं, तो वो एकदम वो शिप रुक गई, वो रुक गई। फिर हमने उसको रोका, फिर उस शिप ने हमें आंसर देना शुरू किया और हमने उसको रोक के और उसको वापस भेजा बैक टू कराची। तो मतलब क्या है, इस वॉर के अंदर आर्मामेंट सप्लाई लाइंस जो थी पाकिस्तानी फ़ौजों की, जो चिटागोंग में और बांग्लादेश में थी, वो आगे नहीं लड़ नहीं सकती थी। एक चीज़। दूसरी कमाल की चीज़ ये है कि देखा जाए तो लड़ाई काफ़ी और भी खींच जाती, पर जनरल मानिक शाह ने एक साइकोलॉजिकल वॉरफेयर भी किया। जब देखा ये काफ़ी घेराव घिर चुके हैं बांग्ला, बांग्लादेशी फोर्सेस, तो जनरल जेकब वो थिएटर कमांडर थे, उन्होंने उनको नियाजी के पास भेजा, जनरल नियाजी के पास भेजा और उनको बोला, और air marshal Dewan my name sake, वो he was commanding commanding the air force in Bangladesh, और भेजा और उनको बताया, नियाजी जी को बताइए, देखिए तीन हफ्ते हो गए हैं, अब आप घिर चुके हैं, ना आपके पास नया तसला आ सकता है ना आदमी आ सकते हैं, अभी आपके पास कोई चारा नहीं है, तो आप सरेंडर कर सरेंडर कर जाइए। तो जनरल नियाजी ने क्या बोला, मैं कैसे सरेंडर कर सकता हूँ? उन्होंने बोला देख लीजिए, अब सरेंडर नहीं करें तो वैसे ही मारे जाएंगे आप। उसने कहा ठीक है, मुझे आप दो घंटे का टाइम दीजिए। तो जनरल जेकब ने कहा ठीक है, मैं बाहर बैठा हूँ, आप दो घंटे मुझे बताइए। और दो घंटे के बाद उन्होंने बुलाया, वो टाइप करा के ले गए थे general Jacob already instrument of surrender, और इंस्ट्रूमेंट ऑफ सरेंडर में उन्होंने सरेंडर कर दिया और सारी फोर्स सीज फायर डिक्लेयर हो गया। तो पार्टली तो एक्चुअली साइकोलॉजिकल वॉरफेयर भी किया गया, लाउड स्पीकर से बताया गया और तब वो सरेंडर हो गया। तो कमाल की चीज़ हो गई कि नब्बे हज़ार सैनिक उनको परेड ग्राउंड में, डेका के परेड ग्राउंड में उनकी बेल्ट उतार के, ये मिलिट्री का ट्रेडिशन है, सरेंडर करते हैं तो बेल्ट उतारनी चाहिए, उसके अंदर पिस्टल वगैरह सब उतारना चाहिए, वो सरेंडर का सीन है, उन्होंने साइन किया, तो तब जाके वॉर ख़त्म हुआ। हालांकि हर वॉर बड़ा कॉस्टली होता है, मैं समझता हूँ एक वॉर अगर लड़ा जाए तो एक फाइव ईयर प्लान पीछे हट जाते हैं हम, पर यह दुनिया को दिखाना ज़रूरी था। 62 की वॉर में हम हारे विदेश से, चीन से, जो भी गलतियां थी हार तो गए हम। 65 में भी ड्रॉ हो गया मैच, क्यों? जो हम जीते वो हमें वापस देना पड़ा। 71 में पूरे दुनिया में हमारी इज्जत आगे हुई, हमारी फौजों का मनोबल भी आगे बढ़ा, तो कि हमने नई देश बना दिया, बांग्लादेश बना दिया। तो ये मेरा अनुभव है कि जब ज़रूरी पड़ती है तो वॉर के लिए हमें तैयार। और सबसे तीसरी बड़ी अहम चीज़ ये थी, इस वॉर के अंदर आर्मी भी, air force भी, नेवी भी, तीनों ने मिलकर काम किया। तो चीन बॉर्डर में ऐसा नहीं होता है, इस बॉर्डर में ट्रूली इंटरनेशनल वॉर था ये।